इसमें जो है मैंने प्रिवियस एर कॉस्टन का जो है का रे सकती और उर्जा का हमने लिया है बहले ही यह इस सिप्ट का नहीं है लेकिन कहीं न कहीं यह पूछा हुआ कॉस्टन से जो कि ELP टेक्निसियंस में ही पूछा गया था उनसे मैं अलग-अलग पेपर से उठाया हूँ अच्छा कॉस्टन है सारे कॉस्टन अच्छे हैं देखिए करने का कोसिस किजिए तो यहां पर देख्या का रहा है दो सो ग्राम की एक गेंद 20 मीटर 30 सेकेंड की गति के साथ लंबत उपर की और फिका जाता है इसके साथ इसके पंत पत के उच्छतम बिंदो पर गेंद का स पॉइंट को देखा कि कहीं न कहीं बॉल को ऐसे फेक राया लंबत उच्छतम पॉइंट पर इसका बेग क्या हो जाएगा तो आपका जबाब होगा कि यहां पर जो इसका बेग होगा वो जीरो हो जाएगा मेरे बात को समझने का कुस्स की हैं जैसे हमने इस बात को व१ान गुना बेग द्रमान जो भी हो यहां पर 200 ब्रमानफ हो लेकिन वेग अगर जीरो हो गया जि रोग उच्तम पॉइंट पर पूएंट पर की समझने कि क्या होगा तो यहां पर अनुक मैने इस लिए जिरो का हा माली जै कि मैं ले अन्गा ऑनिष प्हुथा किसी बॉल कर जा कर हौंइस्ट पॉइंट पर और रुक एगा और रुकने के स्थेटी में उस जिज़े क्या जैगा ? जी रो तो जैसे हमेने यहां पर झी रो देखा डैरेक्ट अण्सर भी जा हुई क्यों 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 कि समबक का फरमूला कर दरमान बना भी तो एम कम उन कुछ भी हो भी अगर 0 है तो इसका मतलब राइट आंसर 0 हला कि यहां पर यह SI यूट में नहीं था इसको चेंज करना पड़ता एकर answer होता मतलब कि कुछ और युन जैसे यह समय तब फिर हमको इसको चेंज करना पड़ता चलिए आगे इस बात को समझते हैं ओके नेक्स्ट देखिए इस कॉस्टंस को मनाई यह अच्छा कॉस्टंस है देखे एक पंप की दक्षटा 50% है ठीक है तो यह 20 मिनिट में 2 टन पानी को 60 मीटर की उचाई तक उठाता है तो पंप की इनपूट सकती प्याद किजिए पंप की इनपूट सकती है तो हमें यहां से जूद निकलेगा इन सबसे लेकर वह आउटपूट सकती निकलेगा आउटपूट सकती सकती का यहां पर कैसे निकाल सकते हैं कहने का मतलब की कहीं ना कहीं उसकी जो है पावर क्या है तो मेरे पास सकती निकालने के लिए क्या क्या चाहिए एम जी एच आफनती जाना सकती निकालने के लिए क्या छही में निकालने के लिए लëकिन यह क्या आउटपुट पोबर संब्रेवा निकलेगा क्योंकि यहां पर यह जो दिया है आउटपुट पावर यहां निकलेगा आउटपूट पाबर हमसे पूछा है इनपूट सकती क्या होगा तो हम आउटपूट पाबर निकाल लेते हैं एम कमान दो टन चलिए यहां पर मैं साइड में लिखता हूं एम अनि दरमान सिद्धा यह लिखता हूं समझ चाहिए गां Drumand two 10 है 10 से हमारा काम नहीं चलिए क्योंकि SI उनिट में हमें बदलना हो पड़ाए हूं तो एक टन पर रावर कितना होता है 10 पर पावर तीन केज़ी तो दो टन तेन पर यह में मेरे पास चितिया ہے 20 मिनिट क्या यह SI यूनिट में है नहीं है इसको SI यूनिट में चेंज किजिए 60 से गुना कर इतना समय निकल जाएगा सेकंड ओके फिर मेरे पास उचाई दे दिया है एच दे दिया है कितना 60 मिटर यह तो SI यूनिट में ही यह उठाता है तो अब हम यहां पर लगाते हैं आउटपूट पावर निकालते हैं एम टू इंटू दस पर पावर त्री जी जी अगर ना कुछ दिया रहे तो आप 10 ले सकते हैं दस जातो दिया रहेगा तो 9.8 ले लिजीएगा चलका मैं दस इस लिए ले रहा ऑं कि क्योंकि यह पाव फोइन्ट में एंसर नहीं है इसलिए ले रहा हूं हाना कि राता तो मैं 9.8 बही ले सकता था एच साथ मिटर समय मेरे पास कितना है बीस गुना साथ बीस गुना साथ तो यहां से यह कितना निकलेगा यह दस दूनी बीस यह बीस से कड़ गया यह साथ से साथ कड़ गया अन्य दस पर पावर तीन जो है सकती निकल गया दस पर पावर तीन वाट कहा सकते हैं कि यहां पर सकती निकल गया तो आउटपुट सकती हमने निकाल लिया अब दक्षता बराबर या इफियंसी बराबर जो फर्मूला होता है आप समझेगा आउट आउटपूट पावर आउटपूट पावर अपाउन इनपूट इनपूट पावर आउटपूट पावर अपाउन इनपूट पावर तो दक्षता हमारा कितना पचास परसेंट पचास परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं क्या एक बटे दो लिख सकते हैं ना तो एक बटे आउटपूट पावर पावर कितना दस पावर तीन वाट और इन्पूट पावर हमें निकालना है तो इसको कुछ भी माल लेजी आई पी माल लेजी आई पी इन्पूट पावर तो यहां से मैंने इसको डबलू भटा देते हैं ताकि समझ में असान से रहेगा तो इन्पूट पावर हमें निकालना है तो यह क्या हुआ इसको सुल्ब तो इन्पूट पावर बराबर टू इन्टू दस पर पावर तीन दस पर पावर तीन नहीं कहा सकते हैं यहां पर कि दस पर पावर तीन मतलब क्या एक हजार एक हजार वाट बराबर कितना होता है एक किलो वाट होता है ना तो इसको हम लिख सकते हैं दो इसको किलो वाट में बदल सकते हैं यहां पर कहा सकते हैं कि दसपर पावर जो तीन है इसको हम एक किलो वाट लिख सकते हैं मेरे भात को समझG बहुत तो यहां से इंपूट पावर जो है मेरा कितना निकल गया 2ो कियम्त कूछ क्योंकित यहां पर पूछ हैं मैं 33ोग जा 179ोंГ निकल गया उस अब अजया अच्छा कोस्ट्स से बढ़ा कर चार मीटर परocalyptic करने के लिए कितना कारे करना पढ़ेगा कितना कारे करना पढ़ेगा तो कारे बरावर आपने फर्मूला और भी पढ़ा गटी जुर्जा में परेवर्दन भी कहलाता है कारे तो गटी हाफ हैं मिदी स्कूर मैंनस यो इसकोर इस फर्मॉला को आप सीधा भी कर जैसे यहां पर कुछ नहीं था गते जोर्जा का फर्मॉला क्या हाफ mbisqwarr तो यह प्राडम भी वेगा है यह यह अन्टीम भी का है इसको भी से रिपरजेट कर रहे है तो बस इसी फर्मूला को यहां पर मैंने सॉट करके लेग दिया क्योंकि यहां पर दिखिये एक बार B u जो होता और बात समझ सकते हैं और क्या बता हूं एम कितना वन केजी और भी कितना चार तो चार का स्कॉार लिखे या सोलर डिरेक्ट मैं यहां पर लिख रहा हूं चार का स्कॉार का सोलर दो का स्कॉार का चार तो यहां से डबलो वरावर तो हाफ सोलम चार गया बारह तो यहां सकड़ गया यह च्छे तो क देखिए अगर आपको इस तरह के प्रस्ट को बनाने में प्रोब्लम होता है तो आप कम सकम कुछ सूत्र जदा सूत्र नहीं होगा बारत तेरह सूत्र होगा मान लिजिए जदा पंद्रह या बिश्ट हो के असपास होगा उतना सा सूत्र याद कर लिजिए वांके बाद इस घटाकर पंद्रह मीटर परतिस सेकेंड हो जाने पर उसकी गति जुर्जा दो हचा दो सो किलो जूल कम हो जाती तो टन में इसका दरमान क्या होगा ठीक है टन में दरमान पूछ रहा है तो मेरे पस दिया क्या है यह अंतिम बेग है जैसे मान लिजिए कि यह या तो प्राद कर दिया गया कहीं ना कहीं यहां भी गतिज उर्जा में चेंज ही कार कर यह कहला आए बात समझ रहें तो यहां पर वही चीश को लगा सकते हैं कि कार यह बरावर हाफ एम इंटो वी स्क्वार मैंस यू स्क्वार या बड़ी वाली जो डाटा है उसको अब भी मान लीजिए यह छोटी वाली डाटा को यू मान लेजिए बस यहां पर देख़ें कारे कितना दिया है दो हचादो सो किलो जूल किलो के जगए पर हम हजार कूट कर Sकते हैं कि नहीं हाजार जूल यह चेंज हो गया किसमें जूल में क्यूंकि कारे का इसा है मतलब होता है यह अब जूल म स्क्वार का 120 यहां से यह क्या हो जाएगा समझगेगा दो सो गुना एक हजयर और यहां से हाफ कि traveled इसमेंए गटा यह 605 में दो सुब बचीस दो चार सो कितना आ गेँवगा 400 तो अब देखी एकटा पीटा कि क्या आता है यहां तो मैं कटा दिया दो बार में और ये दो से दो कट भी गया तो एम बराबर सिधा-सिधा एक हजार केजी आगया लेकिन हमसे तो टन में पूछा है तो एक हजार केजी बराबर एक टन होता है तो हम कहा सकते हैं कि एक टन है यहाँ पर क्याना है एक टन है कि एक हजार केजी बराबर एक टन होता है इसका अंसर एक टन हो जाएगा उमिद करते हैं कि आप समझ पा रहे ह होंगे हैं नेक्स्ट uh गैठ देखिया है जज़ dhakyanli में 1200 Jul काये किया जाता है तोकारीशत बल न्यूटन में कितना होगा ठीक है तो न्यूटन बल क viyos मत्रक क्या है है न्यूटन और यह दूरी जूरी का मीटर होता है यह तो चाहीं में कारे बराबर फरमूला क्या लगा सकते हैं एफ इंटू एस अनि बल गुना विस्थापन कारे बराबर फरमूला होता है कि नहीं बल गुना विस्थापन कारे हमारे यहां पर जो दिया हुआ है बारा सो जूल दिया है बल निकालने बोल रहा है विस्थापन कितना था नहीं को बस तू है इसको धकेल कर 20 मेटर धकेल कर यहां पहुंचा दिया यहां से यहां से यहां तक भी स्थापित हो गया तो विस्थापन कितना 20 तो यहां से इसको कटाईए पिटाईए देखिए कितना आता है अब आप कह सकते हैं 60 न्यूटन बलका ऐसा हमात रख्या होता है सो केजी दरबमान के एक स्कूटर को भी बेग की चाल से चला रहा है अधी स्कूटर और लड़के की गती जुर्जा च्छीएतर दस्वलब आट किलो जूल है तो भी मीटर परती सेकेंड में क्यात किजिए ठीक है तो आपको पता है कि गती जुर्जा का जो फर्मूला होता हाफ एम भी स्कूएर होता है ना तो यह होता है तो अब हमें दरबमान चाहिए एम का मान चाहिए दूसरी बात भी चाहिए उसके बाद मेरे पास तो यहां गती जुर्जा का मान दे ही दी दिया के यह का मान दे ही दी दिया तो यहां पर एम का मान कितना पचास के जी का हो जाएगा किसका एम का मान बात समझ रहें मैंने दोनों को क्यों लिया जैसे मान लीजिए हब खुद से किसी में टकराते हैं तो सिर्फ आपका बजन काउंट होता लेकिन आप बुलोरो लेकर टकरा जाईएगा तो आपका बजन के सासथ बुलोरो का भी बजन आएगा कि नह लिएन यहां पर दोनों के वजन को काउंट किया हमें भी निकालनी है और गति जुर्जा हमें दिया है 16.8 kilo j руб लेकिन हमें कीलो जूल में नहींचाइए गिस में क्यों कि 20 योनित में यहां हम से 40 उनित में आंसर पूचे है यह भी हमें एसाइब इनित में और और आंशर भी काने का मतलब जो है यहां पर kilo जूले कीलो को हटाने के लिए क्या कर सकते हैं 1000 से गुना चलिए तो यही पर मैं solution में गुना कर देता हूं आप समझ लीजिए 76 के जगए नहीं 76.8 kilo kilo के जगह पे 1000 ओके तो यह जूल में चेंज हो गया तो हाफ एम कमान तेड़ सो भी हमें निकालना है यहां से इसको गुना करें तो यह आपके कट जाएगा 75 बार में तो बटे 75 तो यहां भी इसको आपके तो चलिए देखते हैं कटा पिटा के कहां से करता है कि नहीं तो 25 से मैं देखे इसको थोड़ा सा असान करने के लिए मैं बताता हूं अगर गुना में भसें तो क्या करें अलग से मैं एक बात लिकना क्लिए चाहता हूं यह पर दिकिए इसको मैं च्छे साथ सो अरसट गुना सो दिक सकता हूं क्या इस बात यह सकता हूं न बते क्या है पचैत्र तो अब बताइए सो भी 25 से कटेगा और 75 भी 25 से कटेगा कटेगा की नहीं आप मैजे बाव हम कहा का बेगा है तो कटा दीजिएए कबता पचीस से तीन वार में पचीस से चार वार में ये तीन से तिन द्वी छे तीन पचचे पंदर्व तीन चार क अधार है तोच्छों गोना चार आगया मैंने इसको टोटल कटा पिटा दिया यह मैंने सो से इसलिए गुना कि है nettak किया मैं आपको समझा सकता। हलां कि मैं यहीं पर भी कटा सकता था बस समझाने के लिए तो यह कितना आ दो सो चापन गूले चार अब मैं इसको गुना नहीं करूंगा डाइरेक्ट यह भी स्कॉर उट के घडार आएगा आएगा ये madegs और चांज का इस्मने खी खाल में बूनि हैं तो ऊसनों कितना इस्मनों ब फिर कोई सूना मैं यह तो वे वर पर कितना निकल गया 32- 3 पर श्क्नि आपका wild पड़ां। लिए तरीके से बनाईए गलती होने की कोई चांस ही नहीं है जहां थोड़ा सा मिश्टेक की तो फिर दूबाला बनाने की जरूरत पर सकती है और मिश्टेक किसी से भी हो सकते हैं हम रहे हैं आप रहे हो चाहे कोई भी कितनों बड़ा मतलब की बहुत बड़ा टीचर क्यों न कर दीजिए गा या तो आप हमें कोमेंट में बता दीजिए क्यूंकि देखे अगर मैं इतना को सन सही से करा सकता हूं तो इसके लिए दोस्त ज्यादा दिल पे लेने की जुरूरत ना है आगे देखिए अधी वी वोल्ट पर दो सो कुलाम की आवेस को अस्थंत्रित करने पर 90 जुल कारे किया जाता है तो भी ज्याद किजिए भी ज्याद किजिए ठीक है तो अपने कारे बराबर एक फर्मूला और भी पढ़ा होगा डवलो बराबर भी क्यूं नहीं पढ़ा है तो आप पिस्क्रिक्स का उठाईए टेंट का और यह सब सारे फर्मूले आपको टेंट के बुक में मिल जाएगा धारा चेप्टर में जो धारा चेप्टर का है वा धारा चेप्टर में मिल जाएगा जो कारे चेप्टर का हो कारे चेप्टर में मिल जाएगा कहीं नहीं मिल जाएगा ठीक तो मेरे पास क्या-क्या है भी हमसे पूछ रहा है क्यों का मान दि नबे जूल दे दिया है ओके पूछ रहा है तो बताईए ये नबे है और ही हमें निकाल ली है गुलाम ये दिखे आवेस का इसाय मातरक गुलाम भी होता है आवेस का इसाय मातरक क्या होता है गुलाम तो यहां पर एसाय यूनिट में ही है गुला तो हो जाए तो इतना सा तो आप असाने से हाल कर सकते हो तो मैंने यहां से कट आया तो यह नौ बटे 200 आया भी बराबर तो यहां से काने का मतलब इसको कटाई यह तो यह नीचे 100 उपर दो कटाएंगे तो फौर पॉइंट फाइब लाएक के टॉप सन देख रहा हल किजिए इतने अंसर आएगा आप करके देखिए यहाँ पर दो जीरो है तो दो जीरो और खिसक जाएगा इदर तो भी बराबर निकल कर इतना आ गया तो यह आपका राइट अंसर हो जाएगा ओके नेक्स्ट ऐसी भ कभी गवर किया होगा कि सौट पे आपने बहुँच चीज देखा होगा कितना चीज याद है आपको कमेंट में बताईए सौट से किसी का कुछ सौट तरीका ने किसा अफ़लता पॉने के लिए सौट जैसा नाम कोई चीज ही नहीं बहले हाँ आप देखो लेकिन कहीं ना कह इस्तिती जुरजा का उधारन नहीं है एक बांद में सग्रित पानी तो इस में तो इस्तिती जुरजा है क्यों देखे बात कहने मतलब जहां इस्तिती जुरजा का मतलब क्या कुछ ना कुछ हाइट होनी चाहिए कुछ ना कुछ हाइट होना चाहिए दरमान होना चाहिए और कुर्तवा करसन तो लगना ही चाहिए जी कामान लगना ही चाहिए क्योंकि फरमूला क्या होता है एम जी एच इस ते जोड़ जागा है ना तो नदी ही है या डबाई ही है आप डबे में पानी रखे हो तो इसमें इस पानी की कुछ Industrial मेरी बात को समझ भाइबर पर कुछ ना कुछ बाल तो काम कर रहा है जो की कुरत्वा whilst ऑ कर से बेल काम कर रहा है तो हाइट भी है और इस पोनी का कुछ ना कुछ दर्मान होगा तो यहाँ पर इस्तिती जूर ज़ा लगेगा बिल्कुल तो गहीं न कहीं यह पोनी स्थीर है इसलिए मैं कहा सकता हूँ यहाँ पर इस्तिती जूर जाए एक उठा हुआ हतोड़ा यह कोई बेगती है यह हतोड़ा उठा लिया और यहां उठा कर रखा हुआ है तो यह इस्थित इस्थिर करके रख दिया इस हतोड़े को यह इस्थिर करके रख दिया तो इसकी कुछ ना कुछ हाइट हो गई इसका कुछ ना कुछ दरबमान है और इस पर यह जो बल काम कर रहा है तो यहां पर भ चाहिए बाता हुआ पानी में गती है कि नहीं तो इसमें गती जो रूठी जल मत रिख गया जल को क्रिस्टिलाइज कर देना या जल को आइस के रूप में बदल देना ये सब संगोचित जल का ही तो धारण है तो ये भी आपका नहीं होगा तो यहां पर इसका राइट अंसर यहां पर भी धियान दीजिएगा कि यह जो है यहां क्या कह रहा है नहीं कि सिदा देखें इस्तिती ज़र्जा बस मर दिया आगे नहीं पड़े ऐसा मिश्टेक होता है और हमसे भी बहुत वर हुआ है यहां हम टेस्ट बगएरा लगाया लगाने जाया करते थे वहां होती थी और एक्जाम भी हुआ है हमसे खुद से हुई है तो यहां पर दिखें द्रमान को इस्तित रखते हुए अधी किसी निकाय का संबेग तिन्गोना कर दिया जाए तब इसकी कति जूर्जा क्या होगी त तो आपको संबेग का तो फरमॉला पता होगा कि क्या होता है एम वो ना भी तो यहां पर हमें द्रमान पहले से क्या है अगर मैं देखो तो द्रमान क्या है द्रमान एम है देग क्या है भी है लेकिन इसने कहा कि संबेग को तिन्गोना कर दिजिए नेक्स्ट बात मैं कहा कि कि अदिकिसी किनिकाय का संवेख को तिन गौना कर दिजी तो इसकी गतिर जुर्जा क्या है और दरमान को इस्थिर रखना र Dust no change. तो दूसरे इस्तिती में जो कह रहा है कि द्रमान को कोई चैंज नहीं करना द्रमान जो ए मैं है उसको ए में ही रहने देदी आजाए ए में ही रहने देज़ी आ जाए लेकिन संबे को आप तिन गुना कर दीजिए संबे तीन गुना यह द्रमसा जो है इंभी को अब तिन गुना कर भीजे तो अब बैग जो होजाएगा मेरी बात को जरा गउरसी हाँपर समझड़ीएगा बैग स्थմर yap धियू हो जाएगा धर. द्रुन को तो च nj नहीं कर सकते तो इसका मतलब बैग ही तिन गुना हुआ है वाथ समझ रहे हैं? धरमान को थो हम change नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह कहाए कि इस तरी रखते हैं तो यह बेग को ही change करना पड़ेगा तो यह बेग ही तिन गुना हुआ है तब ही जागर समग़ एक तिन गुना हुआ है है ना तो इसका मतलब बेग तीन गुना हो गया है थ्री भी हो गया है अब इसकी गती जुर्जा क्या होगी अब इसका गती जुर्जा क्या होगी ये बात हमसे इसने पूछा तो देखे पहले गती जुर्जा इसके रिस्पेक्ट में निकालेंगे उसके बाद इसके रिस्पेक्ट में निकालेंगे अगर लगता है कि इस तरह से निकालने में थोड़ा लोचा है तो आप इसका कुछ मान एज्यूम कर लीजिए मतलब कुछ भी मान सोच सकते है जैसे कहने का मतलब आप समझेगा मैं दरमान को कहता हूँ कि आप दरमान को एक केजी मान लीजिए बेग को दो केजी बेग को दो मीटर पर सेकेंड मान लीजिए तो दरमान चेंज नहीं करना है मतलब कि एक केजी ही रहने देना है और बेग को तिन गुना कर दिया पहले बेग को हमने दो मान आ तो इसका मतलब अब छे हो जाएगा अब दूनों जगह लगाईए पहले इस इस्तिति में गती जुर्जा लगाईए तो इस इस्तिति में गती जुर्जा क्या होगी हाफ एम कामान एक भी कामान दो यहां से गती जुर्जा कितने निकली पहले एक निकला पहले कितना निकला एक कह सकते हैं कि यह गति जूर्जा फस्ट बार जो निकला एक निकला अब इससे गति जूर्जा निकाल लिए तो मैं यहां से गति जूर्जा निकाल रहा हूं तो देखें हाफ कि ए मैंका मान एंगर निया है और एक छीले लेना है stein विश्कॉाइर है न तो छीना इसनी नहीं कि यहां पर दी कि थोड़ा सा उन वॉद्यव होगा है भी के जगह पर दो लेंगे तो दो दुनी गति जूर्चा का formula क्या haf m b square ठीक है तो b square चाम दो का square यहाँ पर चार होगा और चार को दो से कट आईएगा दो इसका मतलब पहले गतीज़ा दो चूर लेकला है अब यहाँ पर दीए अव जो बेग है हूँ अच्छे का square 36 अब यहां से देखियेगा यह कितना निकला, नो बर में कर जाएगा, तो इसका मतलब अब जो निकला है, नो बर में करते हैं, अठारा बर में, अठारा बर में, अब अठारा, तो पहले दो और अब अठारा, तो गती जुर्जा क्या हुई है, इसके मुल मान की नो गुनी हुई है, दो का ये अठारा कही गुना ह तो यह राइट आंसर है और हमकों नहीं लगता है किसे बहतर और कोई तरीका हो सकता है हो सकता है तो अब समझ येगा लेकिन ये सभी के लिए समझने लायक था चाहे हो अच्छी स्टूडेंट हो चाहे नॉर्मल हो वह सभी समझ सकते हैं मैंने कहा भी एक ये वीडियो जाए जदा दर कमजोर चाहत्रों को पहुंच जदा पाइदा पहुंचाएगा क्योंकि हमें पता है कि जो नॉर्मल स्टूडेंट है कहीं न कहीं वह इन सब तरीकों से या तो इन सब कोस्तानों से उनको भी बैटने हुआ होगा तो मैं आपको बैट करवा रहा हूं करिए देखिए कहीं न कहीं आपको बहुत कुछ सिखने मिलेंगे और बाद में कहिएगा कि भाई कहीं हमें सिखने मिला है तो देखिए नेक्स्ट ये 1008 का एक फिगे फगंटे के लिए परियोग किया जाता है कितनी उर्जा खफत करेगे या होगी सदेखिए हमारे ये क्या है वाट किसका होता है सकती कैसा हमाता cinq सकती जो भी मी थे है कितना द欸 दी रहा है kay entrepreneurs interview by go as a shop क्या होता है time पंच घंटा पर दिन और चला रहा है तीन दिन अन् ones घंटा पर दिन चला रहा ह्हार और तीन दिन यूज कर रहा है कि मतलब 15 घंटा किटना यूज कर रहा है 15 वन हो पिरे बात को समझ रहें यह कितना देर चला रहा है पंद्रह घंटा अब हमें यहां पर जड़ा दिमाग माग लगाना है कि क्या होता है तो कहीं ने कहीं यहां पर उर्जा के बारें बात कर रहा है तो हम सकती बराबर क्या होता है डबलू अपॉन टी अन्हीं हमें कारे BC Isno सक्थी कितना है सो डवलू हम से पूछ रहा है ती कितना है पांदरा टी कितना तो यहां से डबलू muffin कितना ऐंगंधा कंदरा सू वाट गणता कंदरा सो वाट गंटा एक यूनीट पराबर बताइए क्या होता एक यूनीट बराबर कितना होता है republican其實 घंटा है कमारे पास यहां पर हैं पंद्रहासो वाट गंटा है कितना है एक यूनिट बराबर एक किलोवाट गंटा एक वार्ट बड़ाबर जो हता है किलो फटा हो गया हो गोंगे कि एक किलो वाठ होता है और यहello कि ये किलो वाठ के बराबर होता है किलो बाट समझ रहे होतो मैं आप सबस्सक्रों ये कशस tut AIP युणिंट्स गशनी के अब Pres Meeting किएगा थोड़ा समझने का को अच्छा लगा होगा तो जरूर एक लाइक एक से एंड सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए अच्क इन जिससे हमें भी थोड़ा खुसी मिलता है हमें भी थोड़ा मौटिवेशन में जो मैं आप लोगों कで यह वीडियू बनारा हूँ कही न खही इस से आपको कुछ न बिन petit हो रही होंगे वह कि नहीं है तो अगर लग रह membr की तो ओर जरूब सब्सक्राइब करने का कुछिज करें अन्य तो आप या वो आप पर डिपेंड मैं तो सिर्फ कहें ही सकता हूं कि आप हमें लाइक सेयर और सस्क्राइब कीजीए जिससे कि हमारा भी जो है मन लगा रहे बनाने में और आप लोगों को कराने में है किने माक बात चलिए कोई बा जरूर दीजिएगा क्योंकि बहुत मेहनत लगती है इस तरह का विडियो बनाने में और पूरा कहना है कि मतलब कि आपको किस तरह का कॉंटेंट देना चाहिए कैसे सुल्यूसन को कराना चाहिए क्या रूल होनी चाहिए जिससे कि आपको फाइदा हो वाग समझ रहे हैं तुम कमेंट बोक्स खुला है अरॉम से आप बोल सकते हैं लेक सकते हैं बोल तो नहीं सकते हैं लेक सकते हैं तो लिक दीजिए गा मुझे बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग जय हिन जय भारत